Hello friends, welcome back to my channel Nirmala fashion world. स्वागत है आप सबका। आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, मस्त होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं बहुत ही प्यारी सी Neck design बनाने वाली हूँ, जो कि हम बहुत ही छोटे से कपड़े से बनाएंगे। तो देखिए, ये मैंने साड़ी का जो है थोड़ा सा कपड़ा Cutting किया है, जो तकरीबन दो इंच ही है, उससे ज़्यादा नहीं है। और जितनी हमारी साड़ी की जो चौड़ाई होती है उसी चौड़ाई की ये पट्टी Cutting कर ली है। और इसमें हम बनाएंगे बहुत ही प्यारा सा Neck design, जो कि बिगनर्स के लिए बहुत ही सिंपल और इजी है। तो फ्रेंड्स देखिए, हमने ये कुछ इस तरीके से कपड़ा कट कर लिया है और इसको हम एक बार इस तरीके से फोल्ड करेंगे और एक बार इस तरीके से फोल्ड करेंगे। इसको जो है हम थोड़ा सा तिकोना शेप बना लेंगे। तो इसी साइज़ के हम बाकी पट्टियाँ कट कर लेते हैं। तो सारी पट्टियों को बिल्कुल हमें बराबर शेप में कट करना है। बराबर शेप में कट करेंगे तो हमारी डिज़ाइन भी एकदम बराबर और एकदम परफेक्ट ब्यूटीफुल लगेगी। तो पट्टियों को बराबर कर लिया है हमने, देखिए कुछ इस तरीके से। और हमें बनाना है तिकोना शेप, तो एक बार इस तरीके से फोल्ड करके और एक बार इस तरीके से फोल्ड करके नीचे की तरफ जहाँ कपड़ा खुला हुआ है वहाँ पर हम लगा देंगे सिलाई। तो सारी जो डिज़ाइन है हम इस तरीके से बना लेंगे। और आप चाहें तो इस तरीके से भी लगा सकते हैं अगर डिज़ाइन लगाना चाहें, लेकिन मैं पहले इनको बराबर अच्छे से कट कर लूँगी, अलग-अलग कर लूँगी और बिल्कुल बराबर शेप में इन्हें कट कर लेना है। तो जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक हो उसे भी हम कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, बिल्कुल हमने बराबर से इनको कट कर लिया है। थोड़ा-थोड़ा मार्जिन रखा है जिससे कि जो है ज़्यादा इसके जब हम इस डिज़ाइन को लगाएं तो इसमें रेशे वगैरह ज़्यादा ना निकलें, तो ऐसा आपको भी कर लेना है। उसके बाद देखिए ऊपर की तरफ से आधा इंच हमें छोड़ देना है और उसके बाद से डिज़ाइन आप जितनी दूरी से बनाना चाहते हैं उतनी दूरी पर इस तरीके से इंची टेप से निशान लगाकर आप जो है डिज़ाइन जैसे आपके गले का आकार है सेम उसी तरीके से आप डिज़ाइन बना लीजिए। तो मैंने डेढ़ इंच की दूरी से देखिए बिल्कुल जो गले का शेप है उसी का शेप दे दिया है डेढ़ इंच की दूरी से। तो ये आपके ऊपर है, आप जैसा चाहे उस तरीके से इसकी दूरी को बढ़ा या कम कर सकते हैं। सबसे पहले हम लगा लेंगे पाइपिंग। तो पाइपिंग के लिए मैंने सेम फैब्रिक लिया है जो ब्लाउज़ का है और पट्टियाँ कट कर ली हैं ओरेव शेप में और इन्हें ज्वाइंट करके सबसे पहले हम लगाएंगे पाइपिंग। तो फ्रेंड्स, अगर आपको पाइपिंग लगाने में किसी भी तरीके की दिक्कत होती है, आपकी पाइपिंग अच्छे से नहीं बनती है या आपके गले के तीरे वगैरह खसकते हैं, तो पाइपिंग लगाएं कैसे, इसका क्या सही तरीका है, इसके वीडियो भी मैंने अपने चैनल पर अपलोड कर ली किए हैं, आप वहां से जाकर बहुत अच्छी तरीके से सीख सकते हैं। तो पाइपिंग में सबसे इम्पोर्टेंट बात ये होती है कि आप जो मार्जिन लेते हैं वो बिल्कुल बराबर होना चाहिए, जिससे जो पाइपिंग है एकदम बराबर शेप में बनती है, कहीं भी मोटी या पतली नहीं होती। तो पाइपिंग हमने लगा ली है। उसके बाद पाइपिंग की जो हमारा मार्जिन है उसको आपको अच्छी तरीके से प्रेस कर देना है और प्रेस करने के बाद क्या होगा, कपड़ा अच्छी तरीके से सेट हो जाएगा। और सेट होने के बाद जब आप पाइपिंग बनाएंगे इस कपड़े को मोड़कर तो बहुत ही आसानी से आपकी पाइपिंग मुड़ जाएगी और बहुत अच्छी शेप इसकी आएगी।
तो देखिए इस तरीके से अब हम कपड़ा फोल्ड कर लेते हैं और जितनी भी पतली मोटी आपको पाइपिंग अच्छी लगती है उस हिसाब से आप पाइपिंग बना लीजिए। तो पाइपिंग बनाने का बहुत ही आसान तरीका है ये। इस तरीके से आपकी पाइपिंग बहुत अच्छी फिनिशिंग के साथ बनेगी और आपके गले का जो भी शेप है बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और पहनने के बाद जो है गले, गला जो भी उतरने की समस्याएँ होती हैं वो भी नहीं आएँगी। तो पाइपिंग लगाते समय एक चीज़ और ध्यान रखिए कि पाइपिंग को, पाइपिंग की पट्टी को हल्का सा आपको खींचते हुए लगाना है। तो देखिए बैक से भी कितनी अच्छी फिनिशिंग हमारी आई है, कोई भी रेशा इसमें कहीं से नहीं दिख रहा है। अब जो हमने पट्टियाँ तैयार की हैं उन्हें लगाना है। तो देखिए जो हमने शेप बनाया था उसे एक बार और हम इस तरीके से डार्क कर लेते हैं और ऊपर की तरफ हमने देखिए हाफ इंच छोड़ा है, वो इसलिए छोड़ा है कि जब हम शोल्डर जॉइंट करेंगे तो ये कुछ इस तरीके से अंदर चला जाएगा, तो वहाँ पर डिज़ाइन बनाने का कोई फ़ायदा नहीं है, इसलिए उसके बाद से ही हम ये डिज़ाइन बनाना शुरू करेंगे। तो देखिए जो लाइन हमने बनाई है उन्हीं लाइन के ऊपर हमारे ये जो ट्रायंगल शेप हमने बनाए हैं इनको आपको सेट करके रखना है और दूर दूर लगाते जाना है। जितनी दूरी आपको पसंद है उतनी दूरी से आप लगा सकते हैं। आ, वैसे थोड़ा दूर दूर लगाएंगे तो डिज़ाइन ज़्यादा अच्छी दिखेगी, अट्रैक्टिव दिखेगी। तो फ्रेंड्स देखिए सारी डिज़ाइन को मैंने अच्छी तरीके से लगा दिया है और बिल्कुल समान दूरी पर लगाया है। कितनी अच्छी इसकी शेप और फिर अच्छे से इसकी फिनिशिंग दिख रही है। इसके बाद में जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे आप कट कर लीजिए। और सबसे पहले मैं इसमें लगा रही हूँ एक सिल्वर कलर की जो लेस है वो लगा रही हूँ, जिसे हम गोटा पट्टी भी कहते हैं, सिल्वर कलर का गोटा पट्टी वो लगा रही हूँ, क्योंकि ये जो ग्रे कलर में बहुत अच्छी तरीके से मैच भी हो रही है और मेरे पास जो है मोटी कोई भी लेस नहीं है, इसलिए मैं डबल लेस लगा के इसको मोटा कर रही हूँ और इसके जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक निकला हुआ है उसको कवर कर रही हूँ। तो एक लेस मैंने लगा दी है। उसके बाद यहाँ पर देखिए मैंने गोल्डन ये जो समोसे वाली लेस ली है और उसे मैं लगा रही हूँ। अगर आपके पास कोई भी मोटी लेस नहीं है किसी कपड़े या डिज़ाइन को कवर करने के लिए तो आप इस तरीके से दो लेस का यूज़ कर सकती हैं और आप एक लेस को ही दोबारा यूज़ कर सकती हैं। तो मेरे पास तो सिल्वर थी इसलिए मैंने लगा ली, अगर आपके पास नहीं है तो आप एक ही लेस को दो बार अटैच कर सकती हैं, जिससे आपकी जो लेस की चौड़ाई तो बढ़ ही जाएगी, साथ में जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो इस लेस के नीचे दब जाएगा, जिसके कारण आपका जो भी मार्जिन है डिज़ाइन का ना वो दिखेगा, ना ही उसके कोई रेशे निकल के बाहर आएंगे। तो ये बहुत ही अच्छा तरीका है, इस तरीके से भी आप अपने ब्लाउज़ के डिज़ाइन को कवर कर सकते हैं और उसका लुक बहुत ज़्यादा इन्हेंस कर सकते हैं। तो गोल्डन लेस मैंने इसलिए लगाई है क्योंकि इसकी जो स्लीव्स है उस पर भी गोल्डन लेस लगी हुई है। तो आगे मैं आपको बताऊंगी इसकी स्लीव्स में किस तरीके की लेस है और उसी को मैच करते हुए मैंने ये गोल्डन लेस लगाई है। तो फ्रेंड्स देखिए डिज़ाइन हमारी बनकर तैयार हो चुकी है पूरी और किस आ, मैंने ये जो डबल लेस लगाई है ये डिज़ाइन में कितनी प्यारी लग रही है और हमारी डिज़ाइन और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव अट्रैक्टिव लग रही है। तो मैंने इसमें देखिए जो है सिल्वर कलर की लेस इसलिए लगाई है क्योंकि ये ग्रे कलर में बहुत ही अच्छी तरीके से मैच हो रही है। दूर से बहुत ज़्यादा दिख नहीं रही, लेकिन इसमें शाइन बहुत ही अच्छी आ रही है। और उसके बाद मैंने देखिए समोसे वाली जो है इसमें गोल्डन लेस भी लगाई हुई है। तो ये पूरी डिज़ाइन हमारी कंप्लीट हो चुकी है। आप चाहें तो इसमें यहाँ पर डोरी वगैरह लगा सकते हैं और इसमें लटकन वगैरह बना सकते हैं। चाहें तो नीचे भी आप जो है कोई डिज़ाइन या बटन इसमें लगाकर इसके डिज़ाइन को और ज़्यादा इन्हेंस कर सकते हैं। तो देखिए ये जो मैंने डबल लेस लगाई है उसका फ़ायदा ये है कि जो भी हमारा मार्जिन है डिज़ाइन का बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है, ना ही कोई रेशे दिख रहे हैं। तो देखिए इसकी स्लीव्स पर कुछ इस तरीके की लेस लगी हुई थी जो कि समोसे वाली लेस है और गोल्डन कलर की है। तो इसी कारण मैंने इसके जो है गले में ये गोल्डन लेस अलग से लगाई है। तो आप भी इस तरीके से थोड़ा सा जो है दिमाग लगाकर इस तरीके से मिक्स मैच करके अपनी लेस को लगाइए, जिससे आपके जो लेस है बिल्कुल अलग नहीं लगेगी और डिज़ाइन भी बहुत ही खूबसूरत लगेगी। तो देखा आपने कि साड़ी के इतने से छोटे से टुकड़े से, इतने छोटे से कपड़े से हमने कितनी प्यारी डिज़ाइन तैयार कर ली है। तो डिज़ाइन आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। और आप लोगों के लिए इसी तरीके की अच्छी अच्छी डिज़ाइन में लेकर आती रहूँगी। अभी आने वाले हैं फेस्टिवल नवरात्रि, करवा चौथ, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही प्यारे प्यारे डिज़ाइन पाने के लिए। आप चाहें तो देखिए ये जो तिकोने के आपको दिख रहे हैं शेप, यहाँ पर आप गोल्डन कलर के मोती भी लगा सकते हैं, जिससे ये पूरा ब्राइडल लुक वाला ब्लाउज़ हमारा बन जाएगा। तो इसी तरीके के ट्रिक और ट्रिक्स पाने के लिए, कम ब्लाउज़ की back neck design पाने के लिए, cutting stitching सीखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ आपको सिलाई की पूरी जानकारी मिलेगी और cutting stitching के साथ ही back neck design के प्यारे प्यारे इसी तरीके से डिज़ाइन भी मिलेंगे। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।